तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि voter card के लिए अप्लाई करने का एकदम सही समय कौन सा है, मतलब कौन से मंथ में आपको अप्लाई करना चाहिए ताकि आपका नाम आसानी से, या फिर आप कोई भी करेक्शन करना चाहते हैं या फिर कोई भी voter card रिलेटेड काम करना चाहते हैं वो आसानी से सक्सेस हो जाए। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए और चैनल पर पहली बार हो तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
Audio Jungle.
तो दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि आप पूरा साल ही voter card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि पूरा साल ही ऑनलाइन पोर्टल ओपन रहता है। आप ऑनलाइन के माध्यम से पूरे साल में कभी भी आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं voter card के लिए। लेकिन साल में ऐसा चार ऐसा डेट है जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि इस टाइम के दौरान बीएलओ द्वारा हाउस टू हाउस सर्वे भी होता है, साथ ही वोटर लिस्ट को सुधार करने का, अपग्रेडेशन का काम भी इस समय को होता रहता है। तो ये समय आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है कि आपने इस समय के कुछ दिन पहले आपने अगर अप्लाई किया तो जल्द से जल्द आपका नाम वोटर लिस्ट में एनलिस्टेड यानी कि वोटर लिस्ट में आपका नाम दाखिल हो सकता है। साथ ही जो भी आप करेक्शन भी करना चाहते हैं तो वो भी वोटर लिस्ट में उस करेक्शन को देख सकते हैं आप। तो ये चार डेट काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आज के इस वाले देखिए वीडियो में मैं पूरा चार डेट बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए पहला डेट जो है वो है फर्स्ट जनवरी, दूसरा है फर्स्ट अप्रैल, तीसरा है फर्स्ट जुलाई और चौथा है फर्स्ट अक्टूबर। तो ये चार डेट काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आपको इस डेट के कुछ दिन पहले ही यानी कि इस डेट के लगभग 20 दिन एक महीना पहले ही आपको अप्लाई करना होगा, तभी आपका एप्लीकेशन फॉर्म बीएलओ द्वारा हाउस टू हाउस सर्वे में या फिर एस आर सारे अपग्रेडेशन के काम में आपका इस एप्लीकेशन के बारे में नज़र में आएंगे उनके, और आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली प्रोसेस होके आपका नाम वोटर लिस्ट में एनलिस्टेड यानी कि दाखिल हो सकता है काफ़ी आसानी से और काफ़ी जल्दी। तो आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं होगा। तो ये चार डेट आपके लिए अप्लाई करने का एकदम सुनहरा मौका है। तो इस चीज़ को ध्यान में रख के आप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन एप्लीकेशन कीजिए अपने voter card के लिए। तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगा है और ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके शेयर भी कीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में।